जब आप नया मोबाइल के पावर बटन में लॉन्ग प्रेस करके Switch Off करना चाहते हैं तो थोड़ी देर लोडिंग होने के बाद आपके मोबाइल में गूगल असिस्टेंट ओपन हो जाते हैं। इस तरह आप जितने भी बार कोशिश करोगे Switch Off करने की, आपके मोबाइल में गूगल असिस्टेंट ओपन हो जाएगा और आप अपने मोबाइल को Switch Off नहीं कर पाओगे। तो ऐसा कौन सा सेटिंग है जो आपको ऑन करना होगा, तभी अपना नया मोबाइल को आप Switch Off कर पाओगे। तो आज के इस वीडियो में आपको यही दिखाएंगे कि नया मोबाइल में ऐसा कौन सा सेटिंग को ऑन करना पड़ेगा अपने मोबाइल को Switch Off करने के लिए। उससे पहले आपको स्वागत है GRN OFFICIAL YouTube channel में। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग पर क्लिक करके सेटिंग को ओपन कीजिए और सेटिंग में आपको थोड़ा स्क्रॉल डाउन करके नीचे आना है और नीचे आपको एक ऑप्शन दिखाई देगा जिसमें लिखा है सिस्टम सेटिंग। उस पर क्लिक करते ही आपके सामने इस तरह का एक पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पर भी आपको थोड़ा स्क्रॉल करने के बाद नीचे पावर बटन आपको देखने को मिलेगा। तो आप पावर बटन ऑप्शन पर सिंपली क्लिक कीजिए। फिर देख लीजिए यहाँ पर लिखा है press and hold the power button और नीचे लिखा है वॉइस असिस्टेंट। तो उस पर क्लिक करने के बाद आप देख पाओगे कि पावर बटन में गूगल वॉइस असिस्टेंट ऑन किया हुआ है। तो आपको यहाँ पर पावर बटन मेनू ऑप्शन पर क्लिक करके ऑन कर लेना है, तभी आप नया मोबाइल के पावर बटन में लॉन्ग प्रेस करके Switch Off कर पाओगे। तो अब यहाँ से बैक करने के बाद पावर बटन में लॉन्ग प्रेस करके देख लेते हैं कि Switch Off का ऑप्शन आता है कि नहीं। देख लीजिए पावर बटन को लॉन्ग प्रेस करते ही दो ऑप्शन आ जाते हैं, ऊपर लिखा है रीस्टार्ट और नीचे लिखा है पावर ऑफ। अगर आप ऊपर की तरफ ले जाओगे तो रीस्टार्ट होगा और नीचे की तरफ ले जाने से Switch Off होगा। तो इस तरह अपना नया मोबाइल को आप Switch Off कर पाओगे। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके शेयर जरूर करें और इसी तरह यूजफुल वीडियो देखने के लिए GRN OFFICIAL YouTube channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करें। Thank you.